Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग fabry perot interferometer के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में, वर्किंग के साथ में स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं fabry perot interferometer क्या होता है और ये क्यों आया। fabry perot interferometer एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को प्रोड्यूस किया जाता है कुछ इस तरीके से। अब ये इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को प्रोड्यूस करता है जिसके बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं। हम इस इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को स्टडी करके लाइट के wavelength को बता सकते हैं और भी बहुत सारे एप्लीकेशंस जो हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन ये कैसे इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को प्रोड्यूस करता है सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो ये इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को प्रोड्यूस करता है बहुत ही सिंपल एक्सपेरिमेंट से। केवल दो ग्लास प्लेट चाहिए आपको, एक स्क्रीन चाहिए, एक लेंस चाहिए और एक सोर्स ऑफ लाइट चाहिए। बस इतने चीज़ें हैं आपके पास तो आप fabry perot interferometer बना सकते हैं और इंटरफेरेंस ऑफ लाइट प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब ये जो दो ग्लास प्लेट इस तरीके से पैरेलल एक दूसरे के लगी होती है, यहाँ पे इसकी दोनों इनर सरफेस जो होती है वो पॉलिश्ड होती है। वो क्या होती है? पॉलिश्ड होती है ताकि रिफ्लेक्शन हो सके। अब यहाँ पे देखिए होता क्या है कि सोर्स एस से हमारा लाइट आता है, सोर्स एस से हमारा लाइट मान लेते हैं आ रहा है, तो ये इसमें क्या कर जाता है, ट्रांसमिट कर जाता है। ट्रांसमिट के बाद में यहाँ पे मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है, कुछ इस तरीके से कई बार रिफ्लेक्शन होता है। और रिफ्लेक्शन होता है तो कुछ पार्ट में, जैसे मान लेते हैं कि ये 90% रिफ्लेक्टर है, बहुत अच्छा रिफ्लेक्टर है, तो कुछ पार्ट में लाइट हमारी बाहर भी चली जाती है, इस, इस ग्लास प्लेट के थ्रू बाहर भी चली जाती है। तो ये जो लाइट हमारी बाहर गई है ट्रांसमिट होके, ये लाइट कुछ इस तरीके से जाएंगी और इनको हम लोग क्या करेंगे, एक जगह पे फोकस कराना चाहते हैं। तो एक जगह पे फोकस कराने के लिए क्या है सबसे बेहतर, कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस क्या कर देता है भाई, सारे रेस को एक जगह पे फोकस कर देता है। तो ये एक जगह पे फोकस कर देगा जहाँ पे हमारा स्क्रीन होगा, और वहीं पे ये लाइट क्या होंगी, जब एक चार तरफ से लाइट आ रही है, कई तरफ से लाइट आ रही है, आपस में मिल गई एक पॉइंट पे, तो वहीं पे क्या हो जाएगा, हमारा इंटरफेरेंस ऑफ लाइट हो जाएगा, यानी वेव्स हमारी इंटरफेयर कर जाएंगी। और जब इंटरफेरेंस ऑफ लाइट होगा तो हमें कुछ इस तरीके से सर्कुलर फ्रिंजेस मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए इंटरफेरेंस आपको समझ में आ गया है यहाँ पे कि ये इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को कैसे प्रोड्यूस करता है। अब ये कॉन्सेप्ट कैसे बताता है कि भाई इंटरफेरेंस हो रहा है तो किस फिनोमेना की वजह से हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए इंटरफेरेंस यहाँ पे हो रहा है इन दो ग्लास प्लेट के बीच में जो हमारी खाली जगह है जहाँ पे एयर फिल्म है, तो ये एयर फिल्म के वजह से इंटरफेरेंस ऑफ लाइट का प्रोडक्शन हो रहा है या प्रोड्यूस हो रहा है आप कह सकते हैं। तो एयर फिल्म जो है इस ग्लास प्लेट के बीच में, इस ग्लास प्लेट के बीच की डिस्टेंस को अगर हम डी मान लें, कुछ इस तरीके से डी मान लें, तो ये बहुत ही कम डिस्टेंस होती है और ये एयर फिल्म की तरह काम करती है। तो यहाँ पे इंटरफेरेंस इन थिन फिल्म का कॉन्सेप्ट भी लगता है। वैसे तो आप यहाँ पे समझ चुके हैं। अब चलिए हम लोग इसके डिटेल में स्टडी करते हैं, कंस्ट्रक्शन, प्रिंसिपल, वर्किंग सबको समझते हैं। तो सबसे पहले इसके कंस्ट्रक्शन को समझेंगे, फिर वर्किंग को समझेंगे। तो कंस्ट्रक्शन बहुत ही ईजी है, हमने आपको बताया इंटरफेरोमीटर क्या कंसिस्ट करता है, दो optically plane glass plate A और बी, इस तरीके से हमने नाम दे दिया ए और B, with their inner surfaces silvered. इनके इनर सरफेसेस जो है वो सिल्वर्ड होते हैं ताकि रिफ्लेक्शन हो, इनर सरफेसेस।
And place accurately parallel to each other, और ये एक दूसरे के पैरेलल रखे जाते हैं कुछ इस तरीके से। स्क्रू प्रोवाइड किया जाता है ताकि अगर हमारा जो ग्लास प्लेट है वो तिरछा हो गया है तो उसको स्क्रू से आप सीधा कर दें, पैरेलल बनाए रखें, इसलिए स्क्रू भी दिया जाता है। This system is difficult to manufacture. अब ये सिस्टम डिफिकल्ट होता है मैन्युफैक्चर के लिए, तो इसीलिए एक बना बनाया हमारे पास आता है जिसको हम लोग इटेलॉन कहते हैं। और इटेलॉन जो होता है वो ईजिली मैन्युफैक्चर होता है, उसमें पहले से ही हमारे ग्लास प्लेट फिक्स रहते हैं काफ़ी रिजिड तरीके से, तो हम लोग इटेलॉन का यूज़ कर सकते हैं, या तो आप सिंपली ऐसे ब-, बना सकते हैं इसको। तो ये है हमारा बेसिक कंस्ट्रक्शन। और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि लेंस का यूज़ करते हैं ताकि फोकस कर सकें यहाँ पे, और स्क्रीन का यूज़ करते हैं। और यहाँ पे एक लेंस का यूज़ करते हैं, उसका क्या यूज़ है, तो यहाँ पे लेंस का यूज़ करते हैं ताकि हमें फोकस्ड लाइट मिले, फोकस्ड लाइट मिले ताकि इंटरफेरेंस के फ्रिंजेस जो हों वो एकदम शार्प हों। कैसे हों? एकदम शार्प। शार्प का मतलब भाई एकदम क्लियर है, क्लियर चीज़ है। जैसे मान लीजिए ये लेटर आपको क्या क्लियर दिख रहा है, ब्लर नहीं दिख रहा है, तो उसी को कहते हैं शार्प। तो शार्प मिले इसीलिए ये हम लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये सब आपने समझ लिया है। अब हम लोग क्या समझेंगे, इसकी वर्किंग को समझेंगे। तो वर्किंग को समझते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हमने एस जो है वो सोर्स लिया है, मैंने आपको पहले ही वर्किंग शॉर्ट में बता दिया था। एस सोर्स लिया है, वहाँ से लाइट आ रही है through a lens L one, L one के थ्रू आ रही है, एल वन के थ्रू आ रही है क्योंकि ये क्या है, पैरेलल रेस को क्या कर देती है, एक पॉइंट पे फोकस कर देती है, यानी मुझे एक बेहतरीन लाइट मिलेगी यहाँ पे, शार्प लाइट। तो इंसिडेंट रे जो होगी वो सफ़र करेगी, इसमें ट्रांसमिट कर जाएगी क्योंकि इस तरफ से हमारा सिल्वर नहीं है, तो आसानी से लाइट हमारी ट्रांसमिट कर जाएगी। ट्रांसमिट करने के बाद में मल्टीपल रिफ्लेक्शन होगा, यहाँ पे जो पॉलिश है सरफेस उसमें मल्टीपल रिफ्लेक्शन होगा, और रिफ्लेक्शन होने के साथ साथ कुछ पार्ट में लाइट ट्रांसमिट भी हो जाएगा, क्योंकि कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्टर नहीं होता है, तो कुछ पार्ट में लाइट हमारी ट्रांसमिट हो जाएगी। और ट्रांसमिट होने के बाद में ये लाइट इस तरफ बढ़ रही है। अब इस तरफ बढ़ रही है तो हम लोग क्या करेंगे, लेंस का यूज़ करेंगे ताकि हम एक पॉइंट पे फोकस करा दें लाइट, लाइट को, और फोकस करा देंगे एक पॉइंट पे लाइट को, वहीं पे हमारा इंटरफेरेंस हो जाएगा और स्क्रीन पे हमें सर्कुलर फ्रिंजेस मिलेगा। अब इसको आप नोट से भी समझ लीजिए जल्दी से। यहाँ पे each reflection a small fraction of the light is transmitted also, यहाँ पे ट्रांसमिट भी हो रही है। Each incident ray produce a group of coherent, group of coherent light produce कर रही है ईच इंसिडेंट रे, ये हमने समझा यहाँ पे। With a constant path difference, जिसका पाथ डिफरेंस जो है वो कांस्टेंट रहेगा between any two successive rays अगर आप लें। इस सेकंड कॉन्वेक्स लेंस एल को भी हम लोग यूज़ करते हैं, जो क्या करता है, रेस को इस तरीके से ब्रिंग कर देता है, साथ में ले आता है और फोकल प्लेन पे लाइन करता है। फोकल प्लेन क्या होता है, जैसे ये लेंस है तो यहाँ पे इसका फोकस होता है, इसी को हम लोग कहते हैं, इस प्लेन को हम कहते हैं फोकल प्लेन। तो फोकल प्लेन पे ही ये आ जाते हैं और इंटरफेयर कर जाते हैं। तो hence the rays from all point of the source produce an interference pattern on a screen placed in the focal plane. तो यहाँ पे इंटरफेरेंस होगा क्योंकि लाइट चारों तरफ से आके यहाँ पे मिल रही हैं और मिल रही हैं तो लाइट, आप जानते हैं जब लाइट आपस में मिलती है, सुपर इम्पोज होती है, तो इंटरफेरेंस ऑफ लाइट होता है। तो इस तरीके से fabry perot interferometer का वर्किंग है।
अब हम लोग समझेंगे कि भाई पाथ डिफरेंस कितना होता है रेज में। यहाँ पे तो हमने मान लिया कि भाई डी डिस्टेंस होता है, अब पाथ डिफरेंस कितना होता है रेज के बीच में, ये हम लोग निकालेंगे, तभी हम लोग इंटरफेरेंस की कंडीशन को बता सकते हैं। तो पाथ डिफरेंस निकालना वेरी वेरी ईजी है। पाथ डिफरेंस हम लोग कैसे बताएंगे, हम लोग मानते हैं कि भाई यहाँ पे इंटरफेरेंस जो है वो थिन फिल्म की वजह से हो रहा है, क्योंकि मिरर ए और बी, मिरर नहीं कहेंगे, ग्लास प्लेट ए और बी के बीच में क्या है, एक गैप बन रहा है, एक गैप है डी, वहीं पे हमारी क्या है, एयर है, तो इसको एयर फिल्म कहेंगे या फिर थिन फिल्म कहेंगे। तो थिन फिल्म की वजह से हो रहा है, तो पाथ डिफरेंस भी हम लोग थिन फिल्म वाला लगा सकते हैं यहाँ पे। तो डी सेपरेशन अगर हम मान लें दो सिल्वर सरफेसेस के बीच में, और theta inclination of a particular ray, theta जो है हमारा एंगल है, थीटा एंगल से मान लेते हैं अगर हम एक ऐसे नॉर्मल ड्रॉ करें यहाँ पे, तो रे हमारी इस तरीके से आ रही है, तो थीटा जो है वो एंगल है कि किस एंगल से इंसिडेंट हो रहा है, तो theta is the angle of incidence. Theta कोई एंगल है पर्टिकुलर रे का जो कि नॉर्मल है प्लेट के, प्लेट के नॉर्मल से ही हम एंगल बनाते हैं। तो पाथ डिफरेंस क्या हो जाएगा, डेल ए से पाथ डिफरेंस को रिप्रेजेंट किया जाएगा, ये हो जाएगा टू डी कॉस थीटा। ये कई बार हम लोग लगा चुके हैं, कई वीडियोस में समझ चुके हैं। टू डी कॉस थीटा क्या आ जाएगा हमारा path difference, D is the distance, और एक और एक दो, दो बार ट्रेवल करेगा इसीलिए टू डी और यहाँ पे कॉस थीटा। तो ये हमारा पाथ डिफरेंस क्लियर। अब हम समझेंगे कि भाई पाथ डिफरेंस तो हो गया, अब पाथ डिफरेंस होगा तो भाई इंटरफेरेंस होगा। पाथ डिफरेंस मतलब अगर हमारा कंस्ट्रक्टिव होगा तो एन लेमडा के बराबर होगा या फिर एम लेमडा के बराबर होगा, तो हमें फ्रिंजेस मिलेगा। तो पाथ डिफरेंस अगर एम लेमडा के बराबर हो गया है तो हमें क्या मिलेगा, फ्रिंजेस मिलेगा। और कैसा फ्रिंजेस मिलेगा, ब्राइट फ्रिंजेस। यहाँ पे एम की वैल्यू 0 1 2 3 है। इसका मतलब बहुत ईजी है, जैसे एक वेव इस तरीके से है, दूसरी वेव इस तरीके से है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, इसका क्रेस्ट इसका क्रेस्ट साथ में है, इसका ट्रफ इसका ट्रफ साथ में है, यानी एम के जगह पे ज़ीरो रख दिया आपने, तो यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है दो वेव्स के बीच में, तो हमारे दोनों वेव्स के बीच में कोई डिफरेंस नहीं होगा, तो ब्राइट फ्रिंजेस मिलेगा। और अगर एक वेवलेंथ का डिफरेंस है तब भी क्रेस्ट और क्रेस्ट, ट्रफ और ट्रफ साथ में चलेंगे। देखिए ये वेव वहाँ यहाँ से शुरू हुई, ये यहाँ से शुरू हो रही है, तो इसका क्रेस्ट इसका क्रेस्ट साथ में ही तो चलेगा, क्लियर। तो इस तरीके से इंटरफेरेंस ऑफ होता है। अब यहाँ पे देखिए हमें सर्कुलर फ्रिंजेस मिलती है। कैसी फ्रिंजेस मिलती है, सर्कुलर फ्रिंजेस जब हम स्क्रीन पे देखते हैं। सर्कुलर फ्रिंजेस कैसे मिलती है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, ये थ्री डी में होता है पूरा, ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो थ्री डी में है। तो अगर हम थीटा एंगल से देख रहे हैं, थीटा एंगल से कोई भी चीज़ हो रही है तो उसका पूरा three D point of view लेते हैं। तो हमें यहाँ पे जो स्क्रीन पे मिलता है वो स्फेरिकल होता है, मतलब जो हमारी लाइट आ रही है वो स्फेरिकल है, तो हमें क्या मिलता है, एक सर्कुलर मिलता है इस तरीके से। इस वजह से हमें क्या मिलता है, सर्कुलर। हम लेते हैं लोकस ऑफ ऑल पॉइंट, इस तरीके से लोकस ऑफ ऑल पॉइंट, तो हमें क्या मिल जाता है, सर्कुलर फ्रिंजेस मिल जाता है, जो कि बहुत ही ईजी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें सर्कुलर फ्रिंजेस यहाँ पे मिलता है। अब हम लोग समझेंगे कि वेवलेंथ कैसे हम लोग निकालते हैं fabry perot interferometer का यूज़ करके। हम इंटरफेरेंस के स्टडी करके, यहाँ पे इसको स्टडी करके कैसे बता देते हैं वेवलेंथ।
तो wavelength निकालना भी बहुत ईजी है। जब रिफ्लेक्टिंग सरफेस ए और बी जो है हमारे interferometer में एडजस्ट किए जाएंगे एग्जैक्टली पैरेलल, तभी हमें सर्कुलर फ्रिंजेस मिलती है। ये भी बात आप याद रखिएगा, जब एग्जैक्टली दोनों एक दूसरे के पैरेलल होते हैं, मतलब सीधे होते हैं, तभी हमें सर्कुलर मिलेगा। अगर नहीं है, कुछ इस तरीके से मान लेते हैं ए इस तरीके से है और बी इस तरीके से, तो हमें सर्कुलर फ्रिंजेस नहीं मिलेगा, तब हमें कुछ अलग तरीके का फ्रिंजेस मिलेगा। हो सकता है स्ट्रेट मिले, हो सकता है थोड़ा सा कर्व मिले, इस तरीके का मिलेगा। ये हम लोग कैसे जान गए भाई कि हमें इस तरीके का फ्रिंजेस मिलेगा जब हमारा पैरेलल नहीं होगा? ये हमने समझा था वेज शेप फिल्म इंटरफेरेंस में कि अगर दो चीज़ें पैरेलल नहीं होती है तो हमें ऐसा इंटरफेरेंस मिलता है, और अगर पैरेलल हैं तो हमें सर्कुलर मिलेगा। ये सब हम ऑलरेडी समझ चुके हैं कई वीडियोज़ में। तो अब देखते हैं wavelength को कैसे डिटरमाइन करेंगे। ये तो सर्कुलर फ्रिंजेस हम समझ चुके हैं। अगर एम ऑर्डर है हमारा ब्राइट फ्रिंजेस का, हम मान लेते हैं कि सेंटर पे हो रहा है इंसिडेंस। इंसिडेंस कैसा हो रहा है? सेंटर पे। इस तरीके का थीटा नहीं बन रहा है, सेंटर पे हो रहा है। तो थीटा क्या हो जाएगा सेंटर पे? Theta is equal to zero degree हो जाएगा सेंटर पे। तो यहाँ पे अगर हम two D cos theta is equal to M lambda, जो हमारा पाथ डिफरेंस था, वहाँ पे हम क्या रख देंगे, जैसे हमारा पाथ डिफरेंस क्या आया था, हमारा पाथ डिफरेंस आया था two D cos theta is equal to M lambda. मैं लिख देता हूँ एक बार फिर से, two D cos theta is equal to M lambda. ये हमारा आया था path difference for constructive interference, two D cos theta is equal to M lambda. तो यहाँ पे theta is equal to zero है तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो two D is equal to M lambda. ये कब के लिए है, जब सेंटर पे होता है इंसिडेंस, जब सेंटर पे हो theta is equal to zero degree पे हो, इस तरीके से। अगर हम मान लेते हैं कि हमारा प्लेट जो है वो मूवेबल है और हम प्लेट को मूव कर रहे हैं, प्लेट को मूव करने से हमारे फ्रिंजेस पे क्या असर पड़ा ये हम स्टडी करने वाले हैं। तो हम प्लेट को मान लेते हैं कि लाइट के wavelength के हाफ मूव कर रहे हैं, lambda by two, lambda by two हम प्लेट को मूव कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेमडा बाई टू मैं इस प्लेट को मूव कर रहा हूँ। तो लेमडा बाई टू मूव करने से क्या होगा कि टू डी चेंज आ जाएगा। टू डी, अब देखिए टू डी डिस्टेंस कवर करना है ना, एक डिस्टेंस इधर एक डिस्टेंस इधर, भाई लाइट ऐसे आती है फिर ऐसे जाती है, तो टू डी डिस्टेंस कवर करती है। तो लेमडा बाई टू मूव करने से क्या हो जाएगा, wavelength में लेमडा का चेंज आएगा। Wavelength में कितने का चेंज आएगा, लेमडा का, क्योंकि लेमडा बाई टू इधर लेमडा बाई टू इधर, तो इसलिए लेमडा का चेंज आएगा। तो ब्राइट फ्रिंज जो होगा वो नेक्स्ट ऑर्डर का अपीयर होगा सेंटर पे। पहले इस ऑर्डर का अपीयर हो, हुआ था, अब इस ऑर्डर का अपीयर होगा। तो ये होता है इसका फ़ायदा। क्या फ़ायदा होता है कि अगर आप प्लेट को आगे या पीछे करते हैं तो आपका जो रिंग का पैटर्न होता है वो चेंज हो जाता है, कुछ इस तरीके से चेंज होता रहता है। If the movable plate is moved from the position, अब हम लोग क्या करते हैं, wavelength निकालते हैं। तो wavelength कैसे निकालेंगे, अगर हम मान लें कि हम position x one to x two move कर रहे हैं, पहले हमारा एक्स वन पे था, अब हमारा एक्स टू पे हमने प्लेट को ले आए हैं। हम एक प्लेट एक्स वन पे था, उसको हमने खींच के एक्स टू पे ले आए। तो क्या होगा, number of fringes appearing at the centre, मान लेते हैं कि एन फ्रिंजेस अपीयर हो रही है। जब हम एक्स वन से एक्स टू पे ले आए तो एन फ्रिंजेस अपीयर हो रही है। तो इसी फॉर्मूले से अगर हम देखें तो हम, हमारा क्या, किसका चेंज आया था, लेमडा बाई टू का। तो यहाँ पे हम रख दे रहे हैं एम के जगह पे एन, क्योंकि एन फ्रिंजेस हो रही है, एन लेमडा बाई टू, और कितने का डिस्टेंस है हमारा, x two minus x one. Distance हमारा क्या हो जाएगा, x two minus x one. तो n lambda by two is equal to x two minus x one, lambda is equal to two हो जाएगा, यहाँ पे ऊपर चला जाएगा x two minus x one by n. तो इस तरीके से हम लोग wavelength का डिटर्मिनेशन करते हैं इसमें fabry perot interferometer में। अभी हमारा कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर नहीं हुआ है, अब हम समझेंगे इसके एप्लीकेशंस को। तो एप्लीकेशंस इसके बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि आप लोग क्या करेंगे, wavelength ऑफ लाइट को मेज़र कर सकते हैं, केवल फार्मूले का यूज़ करके भी आप लोग यहाँ पे इजीली मेज़र कर सकते हैं विद ग्रेट प्रिसीजन, मतलब बहुत अच्छे एक्यूरेसी के साथ में। टेली कम्युनिकेशन में यूज़ किया जाता है हमारे fabry perot interferometer में। टेली कम्युनिकेशन जैसे कि ऑप्टिकल फाइबर वगैरह, उसके बिहाफ पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये हम लोग यूज़ करते हैं स्पेक्ट्रोमीटर बनाने के लिए, जिससे हम लोग जीमन इफेक्ट को ऑब्जर्व कर सकें। जीमन इफेक्ट स्पेक्ट्रोस्कोपी में होता है। एस्ट्रोनॉमी में हम लोग यूज़ करते हैं सिंगल एटॉमिक ट्रांजिशन का देखने के लिए, जैसे कि हमारा H alpha line of the sun. तो इसके वेरियस एप्लीकेशन हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.